अब बिहार के पर्मुख गर्म जलकुंड बिहार के पर्मुख गर्म जलकुंड मतलब गर्म जलकुंड जलकुंड मतलब पानी की पानी होते हैं मतलब पानी जहां लोग नहाते हैं तो सबसे पहले गर्म जलकुन जो हमारे मिलते हैं वो राजगीर और मुंगेर में सबसे ज्यादा मात्रा में स्थित है तो सबसे ज्यादा गर्म जलकुन कहां मिलेगा दोस्तों तो या देखना राजगीर में मुंगेर में स्थित है सब ज्यादा वहीं पर मिलते हैं जहां लो और आपका मुंगेरी मिलेगा अब गर्मकुंद से निकलने वाला जो जल होते हैं उसमें लोग क्यों नहाते हैं एसा कहावा थे बिहार में हमने कहें खुझली उजली हो रहा कलकल उलकल या बीमारी उमारी हो तो एक बाद जाके गर्म जलकुंद में नहाले आपका भगवान क में खनीज होते हैं और उसमें लवन होते है गंधक कनीज और क्या लबन सबसे पहले आप क्या रखना है मुंगेर का तो मुंगेर में दखी यह सब लिखा हुआ है रामेशवर लश्मान रिसी कुंड जन्म कुंड सीता कुंड सिंगार रिसी कुंड भरारी कुंड और भीमबान कुंड पंच्तर कुंड एक कहानी के माधियम समझेगा अगर आपको र रमायन में सबसे कौन थे राम भगवान थे तो राम भगवान को हम लोग क्या बोलते है रामेशवर तो सबसे पहले राम भगवान राम भगवान की छोड़ा भाई कौन था साथ में कौन रथा तो सर लचमन रथ तो लचमन कुंड रहो दिया राम हो गया लचमन हो गया और कुन थे तो उनके साथ प्रहाने के लिए रीषी होते थे तो raposare गया अब राम को उचमंड और इसी तीन बातों समझ में आगिया ऑब राम को बिवाह करना ठां तो राम को बिवाह करना था तो किस से करेंगे तो सिता प्राम कुनnement से करेंगे दोनों को जन्म कूंड लिए दखा जाता है कि मैच कर रहा है कि नहीं तो जन्म कुंड हो गया तो कितनी बात याद रखें राम कुंड लचमन कुंड रिसी कुंड जन्म कुंड और सिता कुंड तो बिवा किसे हो गया सिता से सिता कुंड याद रखना है अब दोस्तों सिता जी बिया होकर चला है अब जैसी पत्नी आया राम भगवान को तो राम बोले भाई साहिब बजट भारी पढ़ रहा है पत्नी को सिंगार लिपिष्टिक लाना पड़ता है तो याद रखना है भारारी कुंड क्या भारारी कुंड यह चीज को देखते हुए राम भगवान क्या करे थे एक बांध प पंचतर सिंगार के बारे में तो याद रखना है पंचतर कुंड कितनी बात रखना है राम लचमन रीसी जनम सीता भरारी भीम बांध और आपका पंचतर कुंड उमेद करते हैं मुंगेरवल आपको याद हो गया होगा अब आते हैं राजगीर में एक बात और है मुंगेर म सबसे कुंड़ कोन सा है है दोश्तो में सबसे ज्यादा तो याद रहो तो आ माईन में लश्मण गरम दिमाग के आदमी थे पूरे की पूरे बोरा ज़ते थे याद किया रखना है आपका गर्म कुढ़ तो यह मुगेर का सबसे गर्म कुढ़ कौन सा gosh गया तो दोस्तों याद रखना है लश्मा कुंड हो गया आई बात समझ में अब याद रखना राजगीर में तो राजगीर में सबसे पहला रखना ब्रहम कुंड के बारे में और विहार का सबसे गर्म कुंड यही सबसे बड़ा गर्म कुंड जो है वह आपका कौन है तो आद रखना ब्रहम कुंड ब्रहम कुंड जो है सबसे बड़ा कुंड सी है तो याद रखना ब्रहम कुंड जो है विहार का सबसे बड़ा गर्म कुंड है सबसे वह गर्म गर्म कुंड है अब यहाँ पर ब्रहम कुंड कहां राजीर में है और जब ब्रहम कुंड है तो उससे आद रखना सप्त धारा कुंड क्या सप्त धारा क to Maryam सब्ध Harsh Bakram सब्ध सूर्जमक और असे आधायन कों तो parrotาม सब्ध सूर्ज कर 12 द्रिर नानक गौंघ मकदुम नान sack कि गवुआ सब्सक्राइब विर से क्याई है बोलना वर्हम सब्ध सूर मकदुमनानक गौंघ ये की राजगीर बिहार का सबसे बड़ा गर्म कुण कुण है ब्रहम कुण और मुंगेर का सबसे आपका कुण हो जागा तो मुंगेर का सबसे गर्म हो जागा लचमन कुण और अब मुंगेर का सबसे बड़ा गर्म कुण लचमन कुण याद हो गया अब यहाँ पर एक है गया में गया में आपको याद रखना है कि बिहार का जो गया जिला है वो सबसे गर्म और सबसे ठंडा है गर्म और ठंडा है तो इसे आपको गया में अगनी कुण याद रखना तो ई हुआ कम्प्रीड